मेरे प्यारे साथियों, नमस्कार। afeias.com में आप सभी का मैं Dr. Vijay Agrawal हार्दिक रूप से स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आप लोगों को याद होगा कि हम लोग एक टॉपिक पर बात कर रहे हैं जो बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जिसका शीर्षक था ias की तैयारी कैसे करें। और उसके पहले चरण में हम लोगों ने बहुत डिटेल में जाकर इस बात की चर्चा की है कि जो civil service की आप तैयारी करेंगे उसके रियल में सिद्धांत क्या होने चाहिए, प्रिंसिपल्स क्या होने चाहिए। एक बार मैं इससे पहले कि अपने इस दूसरे चरण की बात शुरू करूं, मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहूँगा और कहीं ना कहीं उससे भी बड़ी बात यह है फ्रेंड्स कि मैं आप लोगों को भरोसा दिलाना चाहूँगा कि इससे पहले कि आप तैयारी शुरू करें, प्लीज़ उसके सिद्धांत को न केवल समझने की ही कोशिश करें बल्कि उसे आत्मसात भी करें। हो सकता है कि आपको ये सारी बातें बेकार की चीज़ें लग रही हों, इनका कोई विशेष महत्व तो फ़िलहाल समझ में नहीं आ रहा हो, लेकिन ऐसा है नहीं। जिसे हम एक सिस्टमेटिक प्रिपरेशन कहते हैं, एक साइंटिफिक प्रिपरेशन कर कहते हैं, वो इसी तरीके से होती है। तो फ्रेंड्स, ये उसी का कि ias की तैयारी कैसे करें उसका सेकेंड पार्ट है, और इस सेकेंड पार्ट में अब हम जो चर्चा करने जा रहे हैं वो होगा आवश्यक मटेरियल, कि आपको कौन से बुक्स पढ़नी चाहिए और प्रिपरेशन के लिए सच पूछे तो और क्या किन किन तरह के मटेरियल्स आपको इकट्ठे करने चाहिए। और थर्ड स्टेज में जा कर के, या इस कह लीजिए कि इसके पार्ट थ्री में जाकर हम फिर बात करेंगे कि जो मटेरियल आपने इकट्ठा कर लिया है, जो अलग-अलग रूपों में है, उसका आप इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो दोस्तों, अब मैं आता हूं अपने इस भाग दो पर, और ये जो भाग दो है, इस भाग दो के अंतर्गत हम देखेंगे आवश्यक मटेरियल, यानी कि जो चीज़ें हैं जो पढ़ने के लिए आपको किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर फिर मैं एक थोड़ी सी अलग इशू पर आपसे बात करना चाहूँगा। मैं इसे एक उदाहरण से शुरू करता हूँ। जैसे मान लीजिए कि आप कहीं घूमने जाना चाह रहे हैं, वो बिल्कुल नई जगह है, आप वहाँ पहली बार जा, जा रहे हैं। मान लीजिए कि आप अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को जा रहे हैं, राइट, आप पहली बार जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं। एक तो आप ठीक है अपनी टिकट बुक कराइए और आप चले जाइए और घूम कर चले आइए, ये एक तरीका हुआ। लेकिन एक दूसरा तरीका भी हो सकता है, और दूसरा तरीका यह है कि आप सबसे पहले अमेरिका के बारे में जानें, इसके बाद स्पेशली सैन फ्रांसिस्को के बारे में जान लें, मैप में उसको आइडेंटिफाई कर लें कि सैन फ्रांसिस्को कहाँ है, ये अमेरिका के बिल्कुल किस पार्ट में है और वेस्ट पार्ट में है, और फिर वहाँ कैसे कैसे जाएंगे, रास्ते में क्या क्या पड़ेगा, सैन फ्रांसिस्को के हिस्ट्री के बारे में पढ़ लें।
ये सब करने के बाद आप सैन फ्रांसिस्को घूमने जाएं। थोड़ा सा आप महसूस करने की कोशिश करें, जब आप घूमने जाएंगे वो बाद की बात होगी, फिलहाल संवेदना के स्तर पर जरा सा इन दोनों के अंतर को आप महसूस करने की कोशिश करें कि एक तो तब जब आप सीधे सैन फ्रांसिस्को घूमने जाते हैं, यानी कि आप सीधे-सीधे civil service की तैयारी में लग जाते हैं, और दूसरा वह कि आप सैन फ्रांसिस्को के बारे में अच्छी तरह से जान समझ कर फिर आप सैन फ्रांसिस्को घूमने जाते हैं। आप महसूस करेंगे, और इनफैक्ट ये सच भी है, इसमें तनिक भी संदेह मत कीजिए कि अगर आपने उसके बारे में थोड़ी सी भी पहले जानकारी ले ली है तो आपका वहाँ घूमना न केवल ज़्यादा आनंद प्लेजरेबल हो जाएगा, बल्कि सैन फ्रांसिस्को के बारे में आपकी पकड़ भी ज़्यादा हो जाएगी। जब आप वहाँ से घूम कर आएंगे और अपने दोस्तों से वहाँ के बारे में चर्चा करेंगे तो आप इतने कंटेंट बेस्ड चर्चा करेंगे कि आप खुद देखकर दंग रह जाएंगे, सुनकर दंग रह जाएंगे। तो मित्रों, अगर हम इसी बात को civil service की तैयारी पर अप्लाई कर दें तो जो मैं बात कहना चाह रहा हूं वो यह कि आपको ये मालूम होना चाहिए कि civil service का जो पूरा का पूरा एग्ज़ाम है, इस एग्ज़ाम का कॉन्सेप्ट क्या है, मतलब ये एग्ज़ाम टोटलिटी में अपने आप में क्या है। सामान्यतः जो स्टूडेंट civil service की तैयारी करते हैं उनको यही मालूम होता है कि प्री होता है, मेंस होता है और इसके बाद इंटरव्यू होता है और इस तीनों की तैयारी हम कर सकते हैं और ये किताबें होती हैं और वो पढ़ने बैठ जाते हैं। फ्रेंड्स, यह उतना आसान नहीं है। बेहतर होगा कि आप इस पूरे के पूरे civil service, न केवल civil service के एग्जाम के बारे में बल्कि civil service के बारे में इटसेल्फ, civil service क्या है, इसके लिए किस तरह के मनोविज्ञान की ज़रूरत होती है, किस स्टाइल के प्रिपरेशन की ज़रूरत होती है, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस तरह से आंसर्स लिखे जाने चाहिए, अलग-अलग सब्जेक्ट की तैयारी कैसे हो, फिर उनकी तैयारी किस डायरेक्शंस में हो, इन सारी चीज़ों का कॉन्सेप्ट अगर आपको शुरुआत में ही मालूम हो जाता है, कॉन्सेप्ट में आप इन चीज़ों को बसा लेते हैं, तो फिर आप देखेंगे कि आपके साथ जो एक टोटलिटी की जो भावना पैदा होगी वो अद्भुत होगी। टोटलिटी की जो मैं भावना कह रहा हूं, इससे आप कोई बहुत ही वैज्ञानिक वो मत समझिए। टोटलिटी कहने का मतलब मेरा ये है कि अब आप जो भी तैयारी करेंगे वो तैयारी संपूर्णता में होगी। मैं यहाँ संपूर्णता का मतलब ये नहीं मानकर चल रहा हूँ कि प्री, मेंस और इंटरव्यू तीनों की तैयारी एक साथ करें, नॉट एट ऑल। यहाँ जो मैं संपूर्णता की बात कर रहा हूँ वो ये कि आप जब किसी भी टॉपिक को पढ़ेंगे तो आप सिर्फ एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ेंगे, वो पूरी के पूरी एक टोटलिटी का आपका हिस्सा हो जाएगा। जो civil service की अपनी रिक्वायरमेंट है, आप उस रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सकेंगे। तो मित्रों, इसके लिए मैं आपको एक सजेस्ट करना चाहूँगा, एक किताब सजेस्ट करना चाहूँगा जो आ, मैंने ही लिखी है और चूँकि मैंने लिखी है और मैं जानता हूँ कि बहुत मेहनत के साथ और बहुत अनुभव के साथ और दूसरे स्टूडेंट्स से जो पिछले तीस सालों से लगातार सेलेक्ट होते जा होते आ रहे हैं, उनसे बातचीत करने के निचोड़ के आधार पर मैंने लिखी है। पहले मटेरियल्स के रूप में या रीडिंग मटेरियल्स कह लीजिए, मैं सजेस्ट करना चाहूँगा मेरी लिखी हुई इस किताब को, और जिसका शीर्षक है आप ias कैसे बनेंगे। ये इसका दोस्तों टाइटल है, ये किताब है, आप ias कैसे बनेंगे। ये जो बुक है फ्रेंड्स, आपकी बिल्कुल शुरुआत से लेकर, बिल्कुल शुरुआत जिसो जिसे आप मनोविज्ञान कह सकते हैं, वहाँ से लेकर के और बिल्कुल इंटरव्यू तक की बात करती है, और बहुत ही छोटी-छोटी बातों के बारे में भी इसमें जिक्र किया गया है, इसकी चर, इसमें चर्चा की गई है। और जितनी भी चर्चाएं हैं, मैं आपको इंश्योर कर सकता हूं कि वो सारी की सारी चर्चाएं बहुत ही प्रैक्टिकल लेवल की हैं, बहुत ही व्यावहारिक लेवल की हैं। वहां आपको सिद्धांत और बड़ी-बड़ी बातें और ऊंची-ऊंची चीज़ें नहीं मिलेंगी, सारी चीज़ें ऐसी मिलेंगी जो आपके अपने अनुभव के स्तर की हैं, जिनको आप महसूस कर सकते हैं और जिनको आप बड़ी आसानी के साथ अपने व्यवहार में ला सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है फ्रेंड्स कि यदि आप एक बार इस किताब को पढ़ लेंगे तो इस किताब को पढ़ने के बाद आपके दिमाग में civil service के प्रिपरेशन के बारे में एक कंप्लीट कॉन्सेप्ट तैयार हो जाएगा। आपकी धारणा बन जाएगी कि अच्छा, civil service ये है, तब मुझे इस तरीके से अब अपनी तैयारी करनी है, और यहाँ तक कि आप अपने फ्यूचर के बारे में भी उसमें अनुमान लगा लेंगे। उसमें सारी चीज़ें इतनी डिटेल में बताई गई हैं। मैं यहाँ एक बात और भी कहना चाहूँगा फ्रेंड्स कि ये जो बुक है हिंदी में है, ये किताब मैंने हिंदी में लिखी है, हिंदी में टाइटल ही है, लेकिन यह किताब दूसरी भाषाओं में भी अवेलेबल है। इंग्लिश में इसका अनुवाद हो चुका है, आपको ये किताब इंग्लिश में मिल जाएगी। इसका अनुवाद गुजराती में भी हो चुका है, ये किताब गुजराती भाषा में भी है, और इसका अनुवाद पंजाबी में भी हो चुका है। और मुझे इस बात को बताते हुए बेहद खुशी हो रही है कि किताब काफ़ी पॉपुलर हो रही है और स्टूडेंट इसे बहुत पसंद कर रहे हैं, जैसा कि वो मिलने पर बताते हैं या मेरे पास इसके मेल्स भी आते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपने प्रिपरेशन की शुरुआत आप ias कैसे बनेंगे इस किताब से करें। किताब थोड़ी सी मोटी है, थोड़ा सा आपसे ज़्यादा वक्त लेगी, लेकिन उसके बारे में आप बिल्कुल भी चिंता न करें। और सच पूछे तो मैं जब आगे चल करके कभी आपसे बात करूंगा कि civil service के प्रिपरेशन का पूरा आपका एक रोड मैप कैसा होना चाहिए, तो उसमें मैं कुछ और बातों की चर्चा करूंगा, जिसमें सबसे बड़ी चीज़ होती है धैर्य, पेशेंस। आपको पेशेंस रखना होगा। यदि आप, फिर से मैं उस शब्द को बार बार दोहरा रहा हूं कि सिस्टमेटिक और साइंटिफिक प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो एक बार इस किताब को पढ़ जाइए और पढ़ने के स्टाइल इसकी कुछ नहीं, इसमें आपको कोई चीज़ याद नहीं करनी है, कोई चीज़ रटनी नहीं है, बल्कि एक थोड़ा सा फील लेना है civil service के प्रिपरेशन का, एक थोड़ा उसको थोड़ा सा महसूस भर करना है। जो बिल्कुल पहली बार civil service की तैयारी में लग रहे हैं उनके बारे में मैं एक बात कहना चाहूँगा मित्रों कि जब आप इसको पढ़ेंगे तो इसकी बहुत सी चीज़ें आपके पल्ले नहीं पड़ेंगी, समझ में नहीं आएंगी, क्योंकि आपको मालूम ही नहीं है उनके संदर्भ की ये क्यों कहा जा रहा है, किस तरीके से कहा जा रहा है। तो आप बिल्कुल उससे न ऊबें और निराश भी न हों। एक बार आप इत्मीनान के साथ उसे केवल पढ़ जाइए, समझने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि यदि आप बिल्कुल बिगनर हैं तो समझना मुश्किल होगा। हाँ, यदि आप एक आध साल पहले से तैयारी कर रहे हैं तब फिर डेफिनेटली आपके समझ का स्तर अलग होगा और ये किताब आपको अलग से फ़ायदा पहुंचाएगी। आप ये भी मत समझिए कि एक बार इस किताब को पढ़ देने के, पढ़ लेने के बाद इससे आपका नाता ख़त्म हो जाएगा। आप खुद महसूस करेंगे और इस किताब को पाएंगे कि ये तो आपके टेबल पर ही होनी चाहिए और समय-समय पर आप देखेंगे कि ये किताब आपके लिए रेफरेंस बुक का काम करेगी। रेफरेंस बुक का काम इस मायने में कि अगर आप प्री की तैयारी कर रहे हैं तो आप सोचेंगे कि यार प्री का चैप्टर खोल करके देखो कि इसके बारे में क्या बताया गया है। आपके मन में तैयारी करते समय कुछ प्रश्न खड़े होंगे, तब उस प्रश्न के जब आप उत्तर तलाश करेंगे तो आपको ये किताब आपके उत्तर की तलाश में आपकी मदद करेगी और उत्तर प्रोवाइड करेगी। तो हर स्टेज पर ये किताब आपके काम आएगी। तो एक बार आप केवल इसको फील करने के लिए पढ़ जाएं और फिर आप अपने प्रिपरेशन पर आएं। अब आप अपनी तैयारी शुरू करें और ये ना समझें कि जो मैंने अभी की जिस किताब की चर्चा की आप ias कैसे बनेंगे कि वो आपके प्रिपरेशन का हिस्सा नहीं है। मैं तो समझता हूं कि सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है, क्योंकि कहा जाता है ना कि अच्छी अगर शुरुआत हो गई तो आप मान करके चलिए कि आधी लड़ाई तो आपने जीत ली है। आ, फ्रेंड्स, अब मैं आता हूं कुछ उन आ, बातों पर जिस जो आपको करनी ही चाहिए। मुझे नहीं मालूम कि आप लोग इसे कितना कर रहे होंगे, लेकिन ये आपको डेफिनेटली करनी चाहिए दोस्त। तो पहली बात जो मैंने आपसे कही है वो है कि आप प्लीज़ इस किताब को एक बार ज़रूर पढ़ें, आप ias कैसे बनेंगे। और इसके बाद फिर मैं आपको तैयारी करने के कुछ उपाय बता रहा हूं, और वो उपाय दोस्तों ये है कि आपके अपने कमरे में, स्टडी रूम में मैप्स होने ही चाहिए, नक्शे होने चाहिए, उनकी दीवारों पर नक्शे लटकने चाहिए। मैं एटलस भी सजेस्ट कर सकता हूं कि आप एक एटलस खरीद लीजिए, लेकिन मैं जानबूझ करके कह रहा हूं दोस्तों मैप्स, ये मैप भी नहीं है, मैप्स यानी एक से अधिक। ये जो मैं मैप्स की बात कर रहा हूं, ये डेफिनेटली ये जो मैप्स होंगे ये पॉलिटिकल मैप ही होंगे, यानी कि राजनीतिक स्थितियों को बताने वाले, जिसमें देश के नाम होते हैं, राइट। ये जो मैप्स होंगे फ्रेंड्स, ये दो तरह के मैप्स होंगे। इसका एक मैप होगा वर्ल्ड का, और जो दूसरा मैप होगा वो होगा इंडिया का। ये दो मैप आपके दीवार पर लटकने चाहिए। और यदि मैं और भी स्पेसिफाई करूं तो मैं कहना चाहूँगा कि ऐसी जगह पर लटकने चाहिए जहां आते जाते हर समय आपकी निगाह पड़ती रहे, चाहे आप चाहें या न चाहें, न चाहते हुए भी आप उस मैप को देखने से बच न सकें। मित्रों, आप आगे चलकर महसूस करेंगे कि ये जो नक्शे हैं, दो नक्शे, भारत और विश्व, दोनों की मैं बात कर रहा हूं, इसमें से आप कोई लिबर्टी नहीं ले सकते। ये दोनों के दोनों नक्शे आपकी प्रिपरेशन को न केवल सरल ही बना देंगे, बल्कि टॉपिक्स पर आपकी पकड़ को इतना मजबूत कर देंगे और आपके एनालिसिस पावर को इतना बढ़ा देंगे जिसको सच पूछे तो यहाँ मैं बताने में असमर्थता महसूस कर रहा हूँ। आप देखिए कि जिंदगी, दुनिया में जितनी भी घटनाएं घटती हैं, राइट, दो तीन चीज़ें तो अनिवार्य होती हैं कि वो घटना किसी न किसी स्थान पर घटी होगी, है ना, उसका कोई ना कोई तो प्लेस होगा, बिना प्लेस के तो कोई स्थान हो ही नहीं सकता, राइट। प्लेस होगा और फिर उसका कोई ना कोई टाइम होगा, कोई ना कोई वक्त होगा। चलिए हम इन दो चीज़ों को ले लें, प्लेस और टाइम, इसके अभाव में तो कोई घटना घट ही नहीं सकती। और इस प्लेस को बताने वाला कौन होगा? ये मैप होगा। ये प्लेस की जानकारी आपको मैप्स पर ही मिलेगी। इसका जो चैलेंज है मैप्स का फ्रेंड्स, वो ये है कि मैप्स को आप रट नहीं सकते। चलिए आप टॉप किसी टॉपिक को रट लेंगे, किसी फार्मूले को रट लेंगे, लेकिन मैप्स को आप रटेंगे कैसे? आप ट्राई करके देखिए। हो सकता है कि कुछ समय के लिए आपके दिमाग में ये भरोसा हो जाए कि नहीं नहीं, मैंने मैप्स को याद कर लिया, मुझे मालूम है कि एशिया महाद्वीप है, एशिया महाद्वीप के वेस्ट में ये है, भारत यहाँ पर है, इंडोनेशिया यहाँ पर है, फलाने फलाने देश यहाँ पर है, बात खत्म हो गई। शुरुआत में तो आपके दिमाग में सारी चीज़ें बहुत क्लियर रहेंगी, लेकिन आप सोचिए कि धीरे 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 जब देशों के नाम बढ़ते चले जाएंगे, कॉन्टिनेंट बढ़ते चले जाएंगे, घटनाएं बढ़ती चली जाएंगी, तो क्या आपको लगता है कि दिमाग उन सारी चीज़ों को उतनी स्पष्टता के साथ बचा कर रख पाएगा? कतई संभव नहीं है। और फिर मुझे तो ये भी लगता है दोस्तों कि जिस काम को, जिस बड़े काम को, काम नहीं कहूँ बल्कि मैं समझता हूँ कि लोकेशंस, वर्ल्ड में स्थानों के लोकेशंस को जानना सबसे बड़ी चुनौती है और सबसे बड़ी अनिवार्यता भी है as far as civil service preparation is concern, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसको जित इतने कठिन और इतने महत्वपूर्ण काम को यदि आप खेल खेल में कर सकते हैं तो उसको कठिन बनाने की क्या ज़रूरत है? खेल खेल की मैं बात कर रहा हूँ। अगर वो नक्शे आपके दीवार पर टंगे हुए हैं और आते जाते आप निगाह मार रहे हैं तो पहली बात तो यह है कि आप बिना चाहे ही हर समय उसे रिवाइज करते जा रहे हैं। और दूसरी बात यह है, मान लीजिए आप अपने स्टडी रूम में प्रिपरेशन कर रहे हैं और आप न्यूज़ सुन रहे हैं और न्यूज़ आप सुनते हैं कि फलानी जगह सोमालिया में ये हुआ, तो जब सोमालिया में ये हुआ तो देखिए होता क्या है कि ज-, फिर आप जरा एटलस को पलटकर सोमालिया ढूंढने में थोड़ी सी तकलीफ महसूस करेंगे। दिमाग की इस चालबाजी को तो समझिए, लेकिन जैसे ही आप पढ़कर खड़े होंगे या कह लीजिए कि सोमालिया नाम आपने सुना और आप नक्शे के सामने खड़े हो जाएंगे और सोमालिया को ढूंढने की कोशिश करेंगे तो दो मिनट में आपको सोमालिया मिल जाएगा। उस समय उसके लिए आपको कोई अलग से एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और ऐसा आप रोज कर रहे हैं। जब आप रोज कर रहे हैं तो अब आप देखिए कि अभी आपने सोमालिया का नाम ढूंढा था, अब आपको नेक्स्ट डे क्यूबा ढूंढना है। तो जब आप क्यूबा ढूंढेंगे तो हो सकता है कि सोमालिया से फिर आपकी मुलाकात हो जाए, तो अनचाहे ही फिर आपने सोमालिया को रिवाइज भी कर दिया। अब आप में क्यूबा आ गया। अगले दिन आप मैक्सिको के बारे में जानना चाह रहे हैं, पढ़ रहे हैं, कोई घटना मैक्सिको में हो गई तो मैक्सिको ढूंढ को ढूंढते ढूंढते फिर क्यूबा से मिला मुलाकात हो गई। और आप दो महीने तीन महीने के अंदर पाएंगे कि पूरे नक्शे को आप समझ चुके हैं, पूरे नक्शे को समझ चुके हैं। आपके दिमाग में भले ही एग्जैक्ट लोकेशन ना बैठे, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको इस तरह से लोकेशन मालूम होना चाहिए कि ये पर्टिकुलर जगह कितने अंश उत्तर दक्षिण, अ, कर्क रेखा पर है या मकर रेखा पर है, भूमध्य सागर के किस, इस तरह की मैं बातें नहीं कर रहा हूँ। लेकिन आफ्टर ऑल एक लोकेशन पता लग जाती है, फिर पता लगता है कि सोमालिया के बगल में कौन से देश हैं। तो आप देखेंगे कि आपकी हिस्ट्री की ऑटोमेटिक तैयारी होती चली जा रही है, आपके इंटरनेशनल रिलेशंस की ऑटोमेटिक तैयारी होती चली जा रही है, देश की तो होती ही चली जा रही है, और जितनी घटनाएं हो रही हैं उन पर आपकी जो पकड़ है वो अलग तरीके की बनती चली जा रही है। तो मित्रों, पहला जो मैंने स्टेप बताया था वो है कि civil service के प्रिपरेशन के बारे में अपना कॉन्सेप्ट तैयार कीजिए। और मैंने आपसे कहा कि उस कॉन्सेप्ट के लिए ज़रूरी है कि आप ये किताब पढ़ें, आप ias कैसे बनेंगे। और इसके बाद, इसको पढ़ लेने के बाद आप अपने स्टडी रूम के दीवार पर मैप्स लटकाइए, और ये दोनों मैप्स हों, पॉलिटिकल मैप्स होने चाहिए, एक मैप वर्ल्ड का हो और एक मैप इंडिया का हो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि किताब पढ़ने से, इस किताब को पढ़ने से पहले मैप्स आप अपने दीवारों पर न लटकाएं। अगर पहले भी लटका लेंगे तो आपको उससे कोई नुकसान होने वाला नहीं है। तो ये मैं कह, इस, मैं समझता हूँ दोस्तों कि ऐसा करने के बाद अब मैं कुछ उन चीज़ों के ऊपर आ रहा हूँ जो डेफिनेटली आपकी अलग तरीके से मदद करेंगे और आपकी प्रिपरेशन धीरे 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 आगे की ओर बढ़ने लगेगी। फ्रेंड्स, आप मुझे सुन रहे हैं, अगर आप पहले से प्रिपरेशन कर रहे होंगे तो मुझे पूरा यकीन है कि आपने अनसॉल्व्ड पेपर्स ज़रूर पढ़े होंगे। प्री के भी अनसॉल्व्ड पेपर्स देखे होंगे, मेंस के भी अनसॉल्व्ड पेपर्स देखे होंगे। मेरा आपसे एक प्रश्न है कि अनसॉल्व्ड पेपर्स में जब आपने उसे देखा है तो आप केवल एक चीज, एक बात मुझे बताएं कि जो current affairs का जो हिस्सा है, current affairs वो कितना है? क्या आपने कभी एनालाइज किया है? ये जो मैं current affairs कह रहा हूं ये कोई अलग से सब्जेक्ट नहीं है। current affairs कोई अलग से सब्जेक्ट इनफैक्ट नहीं है। ये जो टॉपिक आपको अगर पार्ट वन आपने सुना है और अगर नहीं सुना हो तो मैं, मैं सजेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ पार्ट वन भी इसका आप सुनें, तब आप पार्ट टू को बहुत अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। पार्ट वन में मैंने civil service के प्रिपरेशन के या टोटल सिलेबस के चार मेन पिलर्स बताए थे। वो चार मेन पिलर्स डेफिनेटली अपने अपने सब्जेक्ट्स के हैं और वो जो मैंने चार मेन पिलर्स बताए थे फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपकी जानकारी के लिए उसे फिर से रिपीट कर देता हूँ। एक तो था भूगोल, दूसरा सब्जेक्ट उसमें था राजनीति, राजनीति शास्त्र में जानबूझकर नहीं लिख रहा हूँ, तीसरा उसमें था अर्थशास्त्र और उसमें चौथा विषय था इतिहास। और जब हम इतिहास की बात करते हैं तो डेफिनेटली इसमें फ्रीडम मूवमेंट सबसे ज़्यादा मायने रखता है, स्वतंत्रता आंदोलन। ये जो चार विषय डेफिनेटली जब हम current affairs की बात करते हैं तो उस current affairs से हिस्ट्री उतना ज़्यादा नहीं जुड़ पाता, ये बिल्कुल सच है, क्योंकि हिस्ट्री में current affairs की घटनाएं बहुत कम घटेंगी, क्योंकि current affairs ही आगे चल करके इतिहास बनेगा। इसलिए हम इतिहास के विषय की जब तैयारी करते हैं तो हमें current affairs पे जाना नहीं होता है, इनफैक्ट हम जा ही नहीं सकते। लेकिन फ्रेंड्स ये जो तीन सब्जेक्ट हैं और इन तीन सब्जेक्ट्स में भी स्पेशली ये जो दो सब्जेक्ट हैं राजनीति और अर्थशास्त्र, ताज्जुब करेंगे आप इनको पढ़ करके देखिए तो इसमें से लगभग लगभग 75% जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो current affairs पर बेस्ड होते हैं, current affairs पर बेस्ड होते हैं। अर्थशास्त्र में तो बहुत ही ज़्यादा current affairs होता है। राजनीति शास्त्र, ये अगर हम इसको चलिए हम मेंस और प्री में थोड़ा सा डिवाइड करके देखते हैं तो अगर आप प्री के क्वेश्चन पेपर्स उठा करके देखेंगे तो उसमें आपको इसका जो अनुपात मिलेगा वो 75% प्लस 25% मिलेगा। यानी कि जो 75% जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो कहीं ना कहीं करंट से जुड़े हुए होंगे, लेकिन डायरेक्ट करंट्स नहीं होंगे।
जैसे मान लीजिए कि राष्ट्रपति शासन पर कोई प्रश्न पूछा जा रहा है, राष्ट्रपति के आपातकाल की शक्तियों पर, तो डेफिनेटली वो राजनीति शास्त्र का विषय होगा, कॉन्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है। लेकिन उसमें मजेदार बात है कि क्वेश्चंस का जो शेड तैयार किया जाएगा वो आप देखेंगे कि पता लगा कि पिछले एक डेढ़ साल में जो राष्ट्रपति की आपातकाल शक्तियां हैं उसको लेकर जो घटनाएं घटी हैं या उसको लेकर के जो डिबेट्स हुए हैं उस पर बेस्ड वो क्वेश्चन है। इसका मतलब है कि है तो प्रश्न वो राजनीति शास्त्र से, लेकिन वो कहीं ना कहीं current affairs से जुड़ा हुआ है। डेफिनेटली इसमें कोई दो, दो राय नहीं कि चाहे वो राजनीति शास्त्र हो या अर्थशास्त्र हो, उसके 25% से लेकर के 40% तक, एग्जैक्ट तो नहीं कहा जा सकता, 25% से लेकर के जो 40% क्वेश्चंस होते हैं वो फिर सीधे-सीधे किताबों से होते हैं, लेकिन वो किताबों से भी इस तरह के होते हैं जो आपसे सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग की मांग करते हैं। दोस्तों ये जो 40% का जो रेशियो है, या इसे हम और थोड़ा सा चेंज कर दें 75% और 25% का रेशियो है, ये प्री के लिए है। लेकिन अगर आप इन दोनों विषय को मेंस के लिए जाएंगे तो आपको ताज्जुब होगा कि मेंस में इनका जो परसेंटेज है, मैं समझता हूं कि 90 से भी अधिक हो जाता है। 90% से भी अधिक जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो इन दोनों सब्जेक्ट के current affairs से रिलेटेड होते हैं। इसका मतलब है कि current affairs कितना इंपॉर्टेंट है आप समझ लीजिए। मैं जानबूझ करके इस current affairs के इंपॉर्टेंस को आपके सामने रख रहा हूं दोस्तों, ताकि फिर मैं इसके प्रिपरेशन के उस पैटर्न पर आपको ले जा सकूं और एक कॉन्सेप्ट, एक कॉन्सेप्ट के साथ, एक विश्वास के साथ आप फिर अपनी तैयारी को अंजाम दे सकें। जहां तक भूगोल की बात है, डेफिनेटली भूगोल में current affairs उसी तरह से उतना नहीं होता जितना कि इतिहास में नहीं होता है। लेकिन भूगोल के साथ एक बात है कि कुछ ना कुछ घटनाएं इस तरह की घटती रहती हैं, क्योंकि जब हम भूगोल सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो आप देखेंगे कि उसमें कुछ बातें एग्रीकल्चर की भी होने लगती हैं, कुछ बातें माइनिंग्स की भी होने लगती हैं, कुछ बातें मौसम की भी होने लगती हैं। तो ये सारी घ-, घटनाएं तो लगातार घटित होती ही रहती हैं। कभी कहीं ज्वालामुखी फूट गया है तो कहीं भूकंप आ गया है। तो भूगोल में थोड़े से current affairs की गुंजाइश होती है, पूरी तरह तो नहीं, लेकिन ये उलट जाता है। आप कह लीजिए कि 25% current affairs होता है और जो 75% है वो जनरल एक कॉमन नॉलेज के तहत होता है, या कह लीजिए कि वो आप किताब से तैयार कर सकते हैं। अब ये जो current affairs है फ्रेंड्स, ये जो current affairs है, ये तो मैंने चार स्तंभ की बात की, लेकिन इसका दूसरा रोल भी बहुत है। जो आप ऐसे लिखते हैं, याद रखिए, जो आप निबंध लिखते हैं उस निबंध में current affairs आपकी बहुत मदद करता है। और फिर आगे चल करके जो आपका इंटरव्यू है, इंटरव्यू तो पूरी तरह से current affairs पर ही बेस्ड होता है। जो डिस्कशंस की जो स्थितियां होती हैं वो पूरा का पूरा current affairs से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आप कभी भी मिला लीजिएगा, आपको जब स्टूडेंट्स, अ, क्वालिफाई कर जाते हैं तो आप देखेंगे कि उनके आपको इंटरव्यू पढ़ने को मिलेंगे, मैगजीन्स में मिलेंगे या आप स्टूडेंट्स से भी मिलेंगे तो उनसे क्वेश्चंस पूछिए, लेकिन उन क्वेश्चंस को फिर उस समय पर, अ, के तुलना करके देखिए कि जिस समय ये क्वेश्चंस पूछे गए थे क्या इनका संबंध उन्हीं समय की घटनाओं से है, तो आप पाएंगे कि यस, ज-, सभी के संबंध लगभग लगभग उस समय की घटनाओं से हैं। तो ये जो current affairs है आपको इंटरव्यू में भी बहुत अधिक मदद करता है। मदद क्या करता है सच पूछिए तो अगर आपने इस current affairs में थोड़ी सी भी ढिलाई की तो दोनों ये सब्जेक्ट बेहद कमजोर पड़ जाएंगे। जनरल स्टडीज के मेंस और प्री में आप समझ लीजिए कि कुछ भी नहीं कर पाएंगे। एसे में थोड़ा बहुत कर लेंगे क्योंकि कुछ एसेज ऐसे होते हैं जिन पर लिखा जा सकता है, लेकिन उसकी खूबी ये होती है कि अगर आपने अपने एसे को किसी भी तरीके से current affairs से जोड़ दिया फिर तो वो कमाल का एसे बन जाता है, वो आपके स्कोर को बहुत हाई कर देगा। और इंटरव्यू तो आप बिना current affairs के कभी भी फेस कर ही नहीं सकते। तो मित्रों, current affairs का आपके प्रिपरेशन में बहुत बड़ा रोल है। इसको आप अपने दिमाग में बसा लीजिए, बिठा लीजिए, चाहे फिर आप इसे पसंद करें या न करें, ये आपके ऊपर निर्भर नहीं करता। अगर आपको civil service क्वालिफाई करना है तो इसे पसंद करना ही होगा। अब सवाल ये है फ्रेंड्स कि ये जो करंट अफेयर है ये इतना इम्पॉर्टेंट है current affairs, तो अब आप इसकी तैयारी करेंगे कैसे, राइट। अब मैं आता हूँ इस पर, आपको थोड़ा सा मटेरियल की मैं आपको आपसे बातें करूँगा। ये इसमें ढेर सारी चीज़ें हमें लेकर के चलनी पड़ती है। आ, फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट current affairs में जिसका रोल होता है वो है रेडियो न्यूज़। इसकी बहुत बड़ी भूमिका है। मैं स्पेशली इस पर जोर देकर जोर देना चाहूँगा, रेडियो, इस पर मेरा स्पेशल जोर है। रेडियो न्यूज़ की बात मैं क्यों कह रहा हूँ, मैं जो भी बातें आपसे शेयर करूंगा मेरी कोशिश होगी कि मैं उन, उनके उसके पीछे आपको तर्क भी बताऊं। रेडियो न्यूज़ इसलिए मित्रों कि जो रेडियो न्यूज़ है एक तो छोटी होती है, पंद्रह मिनट की होती है, पंद्रह मिनट की हिंदी में, पंद्रह मिनट की इंग्लिश में। मैं रात के जो आठ पैंतालीस और नौ बजे की जो न्यूज़ होती है उसकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि वो पूरे दिन की कंप्लीट न्यूज़ आपको प्रोवाइड करती है, देश की भी और विदेश की भी। दूसरी बात यह है कि वो हमारे नेशनल न्यूज़ है, यानी कि हमारा देश इन इन घटनाओं को इम्पॉर्टेंट समझता है, उसी के आधार पर वो न्यूज़ तैयार की गई है। वो राष्ट्रीय महत्व का के, की खबरें हैं।
और उनमें आपको उस तरीके के भले उस तरह के उबाऊपन नहीं मिलेगा, उस तरह के रोचकता नहीं मिलेगी, उस तरह के ट्विस्टिंग नहीं मिलेगी। ज़्यादातर आपको फैक्ट बेस्ड न्यूज़ मिलेंगी। देखिए, ज़्यादातर होता है लोग कहते हैं कि नहीं सरकारी न्यूज़ है उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए, लेकिन फ़िलहाल आप ये बात भूल जाइए। ऐसा नहीं है कि सरकारी जो न्यूज़ बनती है, याद रखिए कि सरकार उस पर जवाबदेही, उसके प्रति जवाबदेह होती है, क्योंकि वो सरकारी न्यूज़ है। अगर सरकार उसमें कुछ कहती है और उसमें कुछ गलत कहती है तो उस पर प्रश्न उठाया जा सकता है। इसलिए आप विश्वसनीयता, अविश्वसनीयता, अविश्वसनीयता की बात यहाँ छोड़ दीजिए। रेडियो न्यूज़, रेडियो न्यूज़ ये निर्धारित कर देते हैं कि आपको क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए। जो रेडियो न्यूज़ में जो कुछ भी आ रहा है वो सब इंपॉर्टेंट है। सब इंपॉर्टेंट तो मुझे नहीं कहना चाहिए, लेकिन खासकर जो हेडलाइंस हैं वो तो इंपॉर्टेंट हैं ही। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप उसे रटेंगे, ऐसा भी नहीं है। केवल आप सुनिए, सुनने के आप देखेंगे कि सुनते सुनते ही आपके अंदर एक अलग तरीके की कैपेसिटी पैदा हो जाएगी। मित्रों, सबसे पहला है रेडियो न्यूज़। रेडियो न्यूज़ के ही साथ ही आप, आप देखेंगे कि रेडियो न्यूज़ में कभी कभी दूसरी चीज़ें भी आती हैं, इसमें डिस्कशंस भी आते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज़ पर डिस्कशंस भी आते हैं। आप देखेंगे कि रेडियो न्यूज़ के बाद कभी-कभी जो हमारे मिनिस्टर्स होते हैं, भारत सरकार के जो मिनिस्टर्स होते हैं, उस मिनिस्टर्स के इंटरव्यूज़ भी आते हैं। इंटरव्यूज़ को भी सुनिए। कभी-कभी पब्लिक स्पीक पर भी प्रोग्राम्स आता है, समसामयिक प्रोग्राम्स भी आते हैं, समसामयिक में डिस्कशंस भी होते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं रेडियो न्यूज़ पर जो आती हैं, जो न्यूज़ बेस्ड होती है, बेसिकली ये भी न्यूज़ बेस्ड होती है, इन पर भी आपको ध्यान देना चाहिए। हो सकता है कि कभी-कभी कि ये छूट भी जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन जो रेडियो न्यूज़ है ये आपकी छूटनी नहीं चाहिए, ये आपको सुनना ही सुनना है। अगर मैं रेडियो न्यूज़ सुनने की बात कह रहा हूं दोस्तों, तो इसका मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप डीडी के न्यूज़ मत न सुने। आप डीडी के न्यूज़ भी सुन सकते हैं। आप दूसरा कोई चैनल, प्राइवेट चैनल है, उसको पसंद करते हैं तो आप उसको भी सुन सकते हैं, उनकी मनाही नहीं है, लेकिन इसकी अनिवार्यता निश्चित रूप से है, ये आपके लिए कंपलसरी है, इट मस्ट बी, ये होना ही चाहिए। आप देखेंगे छः महीने के अंदर आपकी कैपेसिटी कितनी डेवलप्ड हो जाती है as far as this current affair is concern. दूसरी जो, दूसरे मटेरियल्स के रूप में जो हमारे सामने आते हैं फ्रेंड्स, डेफिनेटली वो होते हैं न्यूज़पेपर्स, अखबार। निश्चित रूप से आप सब अखबार पढ़ते ही होंगे। अखबारों को लेकर के बहुत अलग-अलग तरीके की बातें की जाती हैं कि फ़लाना ही अखबार पढ़ना चाहिए, फ़लाना ही अखबार पढ़ा जाना चाहिए, इसी से civil service में सिलेक्शन होता है, इसी से civil service से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मित्रों, मैं इस बात पर उतना विश्वास नहीं कर पाता। हाँ, अखबारों के अपने-अपने स्तर अलग हो सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी पर्टिकुलर अखबार से ही क्वेश्चंस कॉइन्स किए जाते हैं, बनाए जाते हैं।
न्यूज़पेपर्स में मैं आपको दो तरह के न्यूज़पेपर सजेस्ट करूंगा। नंबर एक कि कोई भी एक नेशनल न्यूज़पेपर्स आपको आपके पास होना चाहिए, नेशनल राष्ट्रीय स्तर का अखबार होना चाहिए। राष्ट्रीय स्तर का कहने का मतलब है कि बहुत से अखबार ऐसे होते हैं जो बहुत ही लोकल लेवल के अखबार छपते हैं, वो नहीं। अगर आप लैंग्वेज की बात करेंगे तो लैंग्वेज आप अपने ढंग से चुन लीजिए, क्योंकि मुझे लगता है कि अब सभी राज्यों में नेशनल लेवल के अखबार निकलने लगे, यहाँ तक कि वो दिल्ली में निकल रहे हैं या दूसरे बड़े शहर से निकल रहे हैं, तो उनके डिफरेंट डिफरेंट एडिशंस अखबारों के उन राज्यों में पहुँचने लगे हैं। ये आप अपने ढंग से देखिए कि आपको कहाँ वो सुविधा अवेलेबल है, लेकिन इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि वो अखबार थोड़े से स्टैंडर्ड के हों, थोड़े से लेवल के हों। अगर हम हिंदी अखबारों का नाम लें दोस्तों, तो हिंदी अखबारों में आप जानते हैं कि जो आ, जो अच्छे स्तर के अखबार माने जाते हैं, डेफिनेटली उसमें दैनिक जागरण है, दैनिक भास्कर भी है, आपके नवभारत टाइम्स है, दैनिक हिंदुस्तान है, राष्ट्रीय सहारा भी काफ़ी कुछ चीज़ें प्रोवाइड कर देता है, जनसत्ता अखबार भी ठीक है। इनमें से आप देखिए कि कौन सा अखबार आप पढ़ सकते हैं। एक अखबार आपके पास नेशनल लेवल का होना चाहिए जो जनरल अखबार है। दूसरा जो अखबार आपके पास जो होना चाहिए फ्रेंड्स, वो होना चाहिए इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, अर्थशास्त्र से संबंधित अखबार होना चाहिए। इकोनॉमिक्स से रिलेटेड की जो मैं बात कर रहा हूँ वो जैसे कि अगर हम हिंदी में लें तो बिजनेस स्टैंडर्ड आता है, हिंदी में भी अवेलेबल है, इंग्लिश में भी अवेलेबल है, बिजनेस स्टैंडर्ड है, इंग्लिश में इकोनॉमिक टाइम्स भी है, कुछ जगहों पर शायद इकोनॉमिक टाइम्स भी हिंदी में आता है और दूसरे भी अखबार हैं जो बिजनेस पर निकलते हैं। तो बिजनेस के भी अखबार एक आपको पढ़ना चाहिए। फ्रेंड्स, कुछ बिजनेस इस अखबार को अलग से सजेस्ट नहीं करते हैं, उनका मानना है कि जो हमारा जो नेशनल न्यूज़पेपर होता है उसमें आप देखेंगे कि एक पेज इकोनॉमिक्स का होता है, उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें छप जाती हैं। लेकिन मैंने महसूस किया है कि धीरे धीरे जब आपके civil service के प्रिपरेशन में अर्थशास्त्र का जितना महत्व बढ़ता जा रहा है, आर्थिक स्थितियों का जितना महत्व बढ़ता जा रहा है, उस पर अच्छा स्कोर करने के लिए इकोनॉमिक्स का एक अखबार पढ़ा जाना चाहिए। उससे आपकी पकड़ मजबूत होती है, उस पर स्पेशली उसी सब्जेक्ट पर लेख लिखे जाते हैं, उससे रिलेटेड एडिटोरियल कमेंट्स आते हैं। ये मैं अपने अनुभव की ही बात बता रहा हूँ, लेटेस्ट अनुभव की ही बात बता रहा हूँ। इकोनॉमिक टाइम्स है, बिजनेस स्टैंडर्ड है। इसी तरह से अगर मैं नेशनल अखबार में अंग्रेजी अखबारों के नाम लेना चाहूँ मित्रों, तो उसमें टाइम्स ऑफ इंडिया है, नो डाउट बहुत अच्छा अखबार है, हिंदू अखबार अच्छा अखबार है, इंडियन एक्सप्रेस वह भी एक अच्छा अखबार है। इंग्लिश में आप उन अखबारों को ले सकते हैं। तो मुझे लगता है कि ये दो अखबार आपके पास डेफिनेटली होने चाहिए। इसके बाद इसमें फिर current affairs के लिए फ्रेंड्स हमारे पास जो तीसरी चीज़ आती है वो आती है मैगजीन, जो हमारे current affairs को तैयार करती हैं, मैगजीन्स।
पत्रिकाएं, पत्रिकाओं में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है। देखिए, मैं बहुत ही जिम्मेदार, जिम्मेदारी के साथ ये बात कह रहा हूँ कि दो पत्रिकाएं आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं और हो सकता है कि आप इन पत्रिकाओं के बारे में जानते हों। एक है मित्रों योजना और दूसरी पत्रिका है कुरुक्षेत्र। ये हिंदी में भी अवेलेबल हैं और ये इंग्लिश में भी अवेलेबल हैं। योजना, ये दोनों पत्रिकाएं सरकार की हैं, तो आप देखेंगे कि मैंने ये महसूस किया है, अगर आप बहुत माइन्यूटली ऑब्जर्व करें, और बहुत सी चीज़ों में तो माइन्यूट, माइन्यूटली ऑब्जर्वेशन की भी ज़रूरत नहीं है, कि जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन पर बाकायदे सीधे-सीधे लेख योजना में छपे हुए होते हैं। ठीक इसी तरह से कुरुक्षेत्र है, ये भी सरकार की पत्रिका है, इसमें रूरल डेवलपमेंट और इस तरह की चीज़ों, एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट, इस तरह के सब्जेक्ट्स पर होते हैं, इन पर भी सीधे-सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं। हाँ, लेकिन ये बात अलग है कि प्रश्न पूछने का जो तरीका होता है शायद उसमें आपको ये पत्रिकाएं मदद नहीं कर सकें, लेकिन कंटेंट तो आपको प्रोवाइड कर देंगी। मैंने जो कहा कि ये पत्रिका मदद नहीं कर सके, वो इस रूप में मैं कह रहा हूँ फ्रेंड्स कि वो जो एनालिसिस आपको जब क्वेश्चंस की करनी पड़ेंगी तो डेफिनेटली वो आपके, आपसे आपके अपने कैपेसिटी की मांग करेंगे कि आप एनालिसिस कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन एनालिसिस करने के लिए किस तरह का रॉ मटेरियल चाहिए, वो रॉ मटेरियल आपको डेफिनेटली ये दोनों मैगजीन्स प्रोवाइड कर देंगे। ये आपको किसी भी कीमत पर छोड़ना नहीं है। इसके बाद एक जो तीसरी मैगजीन है जो मैं यहाँ आपको थोड़ा सा सजेस्ट करना चाहूँगा, थर्ड मैगजीन, वो है प्रतियोगिता से संबंधित मैगजीन। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन से संबंधित जो मैगजीन्स आती हैं उसमें से आप देख लीजिए। और इसमें दोस्तों किसी का नाम ले पाना मेरे लिए संभव नहीं हो पा रहा है, क्योंकि किसी में कुछ अच्छा होता है, किसी में कुछ ठीक-ठाक होता है। तो ज़्यादा अच्छा होगा कि आप लोग थोड़ा सा वक्त गुजारें, जो शॉप्स होती हैं वहाँ जाएं, मैगजीन्स पलटें और फिर देखें कि आपको उसमें से कौन सी मैगजीन सूट कर रही है। तो मित्रों, ये current affairs के लिए ये मैंने आपको रीडिंग मटेरियल बताया है। दोस्तों, यहाँ मैं एक ची-, एक बात आप लोगों से और करना चाहूँगा जो current affairs के लिए मुझे बहुत इम्पॉर्टेंट लगता है, और चूँकि मैं सीधे-सीधे इससे जुड़ा हुआ हूँ, हो सकता है कि आप इस बात के आधार पर कहें कि मुझे इम्पॉर्टेंट लगता है, लेकिन नहीं दोस्तों, इसके जो रिजल्ट्स मुझे देखने को मिल रहे हैं मैं उसके आधार पर आपको एक और सजेशन देने जा रहा हूं, और वो सजेशन है कि afeias.com, जिसके ज़रिए आपका ये कार्यक्रम आप जो सुन रहे हैं वो जो प्रोवाइड कर रहा है आपको, आप इस पर जाएं।
आप देखेंगे कि इस afeias.com पर आपको कुछ चीज़ें, बहुत अच्छी चीज़ें आपको मिलेंगी। हालांकि इस पर आप चले जाएंगे तो आपको रेडियो न्यूज़ भी सुनने को मिल जाएगा, इस पर रेडियो न्यूज़ भी अवेलेबल होती है। लेकिन इसकी जो सबसे बड़ी खासियत है दोस्तों, उसमें यह है कि आठ न्यूज़पेपर्स, हमारे देश के जो आठ न्यूज़पेपर्स हैं, और इन न्यूज़पेपर्स में नेशनल न्यूज़पेपर्स कई हैं, हिंदी के भी हैं, इंग्लिश के भी हैं, ठीक इसी तरह से इकोनॉमिक्स के भी हैं। इकोनॉमिक टाइम्स होता है, बिजनेस स्टैंडर्ड होता है, और यदि मैं दूसरे न्यूज़पेपर्स के नाम लूँ तो इंग्लिश में टाइम्स ऑफ इंडिया और इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर्स होते हैं। मैं अगर हिंदी के नाम लूँ तो इसमें दैनिक भास्कर होता है, इसमें दैनिक जागरण होता है, इसमें राष्ट्रीय सहारा होता है, इसमें जनसत्ता अखबार होता है। इन अखबारों में से डेली आपको वो क्लिपिंग्स प्रोवाइड की जाती हैं जो आपको पढ़नी चाहिए। मित्रों, आठ अखबार, कल्पना करके देखिए कि एट न्यूज़पेपर्स, एट न्यूज़पेपर्स की क्लिपिंग्स जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, ये नहीं कि सभी काटी और आपको प्रोवाइड कर दी गई, वो क्लिपिंग्स जो आपको पढ़नी चाहिए वो प्रोवाइड की जाती हैं। आठ न्यूज़पेपर्स, इसकी थोड़ा सा वैल्यू करने की कोशिश कीजिए। और चूंकि इसे मैं खुद तैयार करता हूं, ये किसी से तैयार नहीं कराया जाता, ये मैं खुद तैयार करता हूं, सभी पेपर्स देखता हूं, उनका मूल्यांकन करता हूं और फिर उसके आधार पर डिसाइड करता हूं। और केवल इतना ही नहीं फ्रेंड्स कि इन न्यूज़पेपर्स की क्लिपिंग्स में यदि मुझे कोई बात बहुत इंपॉर्टेंट लगती है तो उसे मैं अंडरलाइन भी कर देता हूं आपकी सुविधा के लिए। अंडरलाइन भी कर दिया जाता है कि आप इस पर ध्यान दीजिए। बात यहीं ख़त्म नहीं हो जाती दोस्तों। ये जो afeias.com है, ये यहीं पर अपना, अपने दायित्व को पूरा कर नहीं समझ लेता। आपने जो रेडियो न्यूज़ सुनी है, ये जो न्यूज़ सुनी है, जो रेडियो न्यूज़, इस रेडियो न्यूज़ की एनालिसिस की civil service के लिहाज से कि इसमें किससे कौन सी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में ये आपकी किस तरह से मदद कर सकती है, इसको आधार बना करके किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, आप कैसे इस पर एनालिसिस पावर अपनी डेवलप करेंगे, किन किन एंगल से आपको इस न्यूज़ को देखना है, इस न्यूज़ को समझना है, इसके और क्या-क्या डायमेंशंस होंगे, वो सारे के सारे बातों का ऑडियो आपको प्रोवाइड किया जाता है। ये सारी के सारे ऑडियो फॉर्म में होता है। ये मित्रों लगभग लगभग डेली तीस से पैंतीस मिनट का ऑडियो होता है, तीस से पैंतीस मिनट का ऑडियो होता है। और इस तीस से पैंतीस मिनट के ऑडियो में पहले आपको थोड़ा सा एक मोटिवेशनल टाइप का एक्सप्रेशन होता है, मोटिवेशनल होता है। मोटिवेशनल का मतलब है कि आप थोड़ा सा अपने आप को गियर अप कर सकें, अपनी ऊर्जा को बढ़ा सकें, और ये जो मोटिवेशन होता है बहुत ही साइंटिफिक और सच पूछिए तो बहुत civil service के लिहाज से दिया जाता है। और इसके बाद फिर न्यूज़ की एनालिसिस होती है, रेडियो न्यूज़ की एनालिसिस होती है, और फिर ये जो आठ न्यूज़ पेपर्स होते हैं इनकी एनालिसिस होती है। मित्रों, ये जो afeias.com है ये आपसे केवल thirty to thirty five minutes की मांग करता है बस, और इसमें इतनी सारी चीज़ें प्रोवाइड करता है। अभी चीज़ें ख़त्म नहीं हो गई हैं मित्रों। इसी के साथ ही आप सैटरडे को देखेंगे कि सैटरडे को फिर जो योजना पत्रिका है और जो कुरुक्षेत्र पत्रिका है, जिसको मैंने सबसे इम्पॉर्टेंट कहा है, इस योजना और इस कुरुक्षेत्र पत्रिकाओं के एक एक आर्टिकल आपको प्रोवाइड करता है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, दोनों में। और ये जो योजना और कुरुक्षेत्र के जो आर्टिकल्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, ये सिलेक्टेड आर्टिकल्स प्रोवाइड किए जाते हैं, यानी कि वे आर्टिकल्स जो आपको पढ़ने चाहिए। कई आर्टिकल्स छपते हैं और एक पत्रिका से आपको महीने में जो उसके चार चार इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होते हैं वो आपको मिल जाते हैं और वही आपके लिए सफिशिएंट होता है। मित्रों, इतना ही नहीं है, बल्कि सैटरडे को सैटरडे को आपको एक वीकली क्वेश्चन भी दिया जाता है। वीकली क्वेश्चन होता, क्वेश्चन होता है जो civil service के पैटर्न का होता है, बिल्कुल civil service के पैटर्न का, कि ताकि आप इस क्वेश्चन का आंसर लिखें। और फिर ये जो क्वेश्चन दिया गया था इसको कैसे लिखा जाना चाहिए, इसके बारे में नेक्स्ट फ्राइडे को बताया भी जाता है कि इस क्वेश्चंस में ये ये चीज़ें कवर होनी चाहिए। मित्रों, आप इसी से इस afeias.com की वैल्यू का अनुमान लगा सकते हैं। और यदि आप थोड़े से भी पिछले लगभग लगभग छः महीने या साल भर से तैयारी कर रहे हो तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि आपके पूरे के पूरे प्रिपरेशन में ये afeias.com कितना वैल्यू एडिशन कर सकता है। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, जो बीच-बीच में स्पेशल ऑडियो गाइडेंस होता है जो हम अपने क्लास स्टूडेंट को प्रोवाइड करते हैं, वो स्पेशल ऑडियो गाइडेंस के भी जो स्पेशल ऑडियो होते हैं वो कभी-कभी प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो यहाँ छूट गया है वह है दोस्तों, एक कॉलम होता है करेंट कंटेंट का। करेंट कंटेंट, ये कॉलम होता है करेंट कंटेंट का, मतलब सब पॉइंट है उसका। जो नॉलेज सेंटर है, नॉलेज सेंटर में आप जाएंगे तो आपको प्रेस क्लिपिंग्स मिलेंगी, अखबारों के क्लिप आर्टिकल्स मिलेंगे। करेंट कंटेंट में हम, हम लोग लगभग लगभग रोजाना जो इंग्लिश न्यूज़पेपर्स होती हैं उनके वे आर्टिकल जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एडिटोरियल्स जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन हिंदी के स्टूडेंट्स तक वो चीज़ें नहीं पहुंच पाती, हिंदी में उसका सार भी प्रोवाइड करते हैं। उसका सार रूप, संक्षिप्त रूप करेंट कंटेंट के अंतर्गत प्रोवाइड किया जाता है। तो आप समझ सकते हैं मित्रों कि ये जो करेंट, जो A F E I S com है। एक खासकर current affairs के मामले में आपके प्रिपरेशन के लिए आपकी कितनी मदद कर रहा है और यह आपसे केवल 30-35 मिनट की मांग करता है। मिनिमम 30 टू 35 मिनट्स का ये डेली ऑडियो आता है। तो मित्रों, मैंने डिटेल्स में थोड़ी सी इसकी चर्चा इसलिए की है ताकि आपको ये पता लग सके कि इनफैक्ट ये है क्या। ज़्यादा बेहतर होगा कि आप खुद इसका मूल्यांकन करें, सुने, कुछ दिनों तक तो कम से कम सुने ही, एक दो तीन दिन के आधार पर निर्णय न लें, लगभग लगभग एक महीना तो इसके साथ गुजारें, कम से कम खोएंगे तो आप कुछ भी नहीं, इसलिए कि ये पूरी तरह से फ्री है, कोई भी स्टूडेंट इसको सुन सकता है, देश में कहीं भी बैठ के पूरी दुनिया में आप सुन सकते हैं, आपसे किसी चीज़ की ये मांग करता नहीं, आप अपने मोबाइल पर सुन सकते हैं, चलते फिरते इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। करके देखिए, अगर आपको फिर वो उपयोगी नहीं लगता है तो आप बिल्कुल इससे अपने आप को विड्रा कर लीजिए, और मैं चाहूँगा कि हमें सूचित भी कीजिए कि हमें ये बिल्कुल उपयोगी नहीं लग रहा है, ताकि हम उसको आपके लिए और उपयोगी बना सकें। और यदि आपको उपयोगी लग रहा है तो प्लीज़ उसके बारे में भी हम लोगों को बताइए, ताकि हम लोग अपने आप अपने काम के प्रति और अधिक विश्वास हासिल कर सकें। तो मित्रों, ये afeias.com के बारे में था, जो current affairs के प्रिपरेशन में आपकी बहुत ज़बरदस्त रूप से मदद करता है। फ्रेंड्स, अब मैं आता हूँ बुक्स के ऊपर, यानी कि अब आपको किताबें कौन-कौन सी पढ़नी चाहिए, राइट। फ्रेंड्स, इसमें कोई दो राय नहीं कि जब भी आप किसी से भी पूछेंगे कि कौन-कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए, तो हर कोई आपको NCERT की किताबें सजेस्ट करेगा ही करेगा। नो डाउट वो सही सजेस्ट कर रहे हैं, और मैं भी NCERT की किताब आपको सजेस्ट करूंगा जो सबसे इम्पॉर्टेंट है। बुक्स के रूप में आप इसे एक तरह का अपना फाउंडेशन मान लें। उसके पीछे रीज़न है दोस्तों कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, वो इसलिए कि जो civil service जिस एग्ज़ाम में आप बैठ रहे हैं वो ऑल इंडिया सर्विस है, है ना, पूरे देश के स्टूडेंट इसमें बैठते हैं। कोशिश होती है upsc की कि सभी स्टूडेंट्स को सेम प्लेइंग फील्ड मिल सके, यानी कि किसी के साथ कोई अन्याय न हो, उसके लिए उसने अलग-अलग तरीके के अपने उपाय कर रखे हैं। डेफिनेटली जो NCERT की किताबें हैं वो CBSE में हर जगह चलती हैं और पूरे देश में CBSE के स्कूल के स्कूल्स हैं और उनमें NCERT की किताबें चलती हैं, पहली बात। तो ऐसी स्थिति में वो स्टूडेंट NCERT की किताब जो पढ़ करके आते हैं तो वो सेम प्लेइंग फील्ड हो जाएगा, तो इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सीधे सीधे तो नहीं पूछे जाते लेकिन इस पर आधारित क्वेश्चंस होते हैं। दूसरी चीज़ ये है दोस्तों कि जो NCERT की किताबें जो प्रिपेयर की गई हैं, आ, मैंने पढ़ी हैं और बहुत ध्यान से पढ़ी हैं और बहुत अच्छे तरीके से तैयार की गई हैं, उनको बहुत अच्छे से लिखा गया है, समझाने के अंदाज में लिखा गया है और मॉडर्न अप्रोच जो होनी चाहिए उसके उस आधार पर इन किताबें लिखी गई हैं। तो NCERT की किताबें तो पढ़नी ही चाहिए।
जब याद कीजिए फर्स्ट पार्ट में मैंने जो चार सब्जेक्ट्स आपको बताए थे, वो चार सब्जेक्ट जो civil service के पिलर्स हैं, उन किताबों को मुझे लगता है कि उन चारों सब्जेक्ट की किताब को आपको ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड तक का पढ़ना चाहिए। जो ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड तक की किताबें हैं वो चार सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं। बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं उसमें आप टेंथ के स्टैंडर्ड तक की भी अगर पढ़ेंगे तो आपका काम चल जाएगा। पढ़ेंगे तो आपका काम क्या चल जाएगा, टेंथ स्टैंडर्ड तक की ही किताबें पढ़नी चाहिए, ज़्यादा उसमें नहीं होना जाइए। मैंने आपको पहले प्रिंसिपल्स वाले पार्ट में आपको बताया है फ्रेंड्स कि जैसे मान लीजिए साइंस, अगर आपसे साइंस नहीं संभल रहा है, आप साइंस के स्टूडेंट नहीं हैं, तो साइंस की किताबें आप छोड़ सकते हैं। जो बहुत बेसिक साइंस की चीज़ें होती हैं उन किताबों को आप पढ़ेंगे, आपका काम चल जाएगा। लेकिन वो जो चार सब्जेक्ट हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आपको एनसीईआरटी की किताबें तो हर हालत में पढ़नी ही चाहिए। इसमें कोई आपको liberty, please don't take any liberty about it, इसके बारे में आप अपनी तरफ से कुछ भी ना सोचें। दोस्तों अब मैं आता हूँ दूसरी किताबों पर, और सच पूछिए तो जब मैं दूसरी किताबों के बारे में बात करता हूँ फ्रेंड्स, तो मेरे मन में एक द्वंद्व सा उठता है कि मैं क्या सजेस्ट करूँ। ये द्वंद्व इसलिए उठता है क्योंकि जो civil service का अब का जो पैटर्न हो गया है, चाहे वो प्री का पैटर्न हो या मेंस का पैटर्न हो, हो ये गया है कि किताबें आपकी बहुत थोड़ी सीमा तक ही मदद करती हैं बस। और वो थोड़ी सी सीमा क्या है? वो सीमा यह है कि आपको अपने सब्जेक्ट के बेसिक्स मालूम हैं या नहीं है, बस। क्योंकि जब तक आपको सब्जेक्ट के बेसिक्स मालूम नहीं होंगे तब तक आप उसकी एनालिसिस नहीं कर सकेंगे, और ये एनालिसिस है ये आपकी अपनी ओन एबिलिटी है, ये आपकी अपनी योग्यता है। तो इंपॉर्टेंट ये है बुक्स के लिए कि आपको ऐसी बुक्स चाहिए जो आपके दिमाग में सब्जेक्ट के बेसिक्स, या इसी को दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं जो सब्जेक्ट के जो फंडामेंटल्स होते हैं उन फंडामेंटल्स को क्लियर कर दे, बस। अब सवाल ये है कि ये फंडामेंटल्स, या जब आप civil service के लिए किसी सब्जेक्ट की तैयारी करते हैं, मैं जनरल स्टडीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ, तो उसमें बहुत बड़ा रोल इस बात का हो जाता है कि आपकी अपनी बैकग्राउंड क्या है। मान लीजिए कि एक साइंस का स्टूडेंट है, तो साइंस के स्टूडेंट को अगर मान लीजिए एनसीईआरटी तो बाकी तैयारी कर ही देगी, लेकिन जब वो दूसरी किताबों पर जाएंगे तो साइंस के स्टूडेंट के लिए जहाँ तक ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट का सवाल है, जैसे मान लीजिए कि वो ज्योग्राफी की तैयारी के लिए एक दूसरी किताब भी चाह रहे हैं apart from the NCERT, plus एक और किताब चाह रहे हैं। हिस्ट्री एनसीईआरटी के साथ साथ वो एक दूसरी किताब भी चाह रहे हैं। इकोनॉमिक्स की तैयारी के लिए भी वो चाह रहे हैं कि एनसीईआरटी के साथ साथ मैं और कोई किताब पढ़ूँ, तो उनके लिए किताबें बिल्कुल डिफरेंट होंगी। लेकिन एक ऐसा स्टूडेंट जो पहले ही ग्रेजुएशन तक इन सब्जेक्ट्स को पढ़ चुका है, उनके लिए किताबें बिल्कुल डिफरेंट हो जाएंगी। इसलिए दोस्तों, व्यावहारिक तौर पर सबसे पहली इस बात को आप न भूलें कि जो किताबों का जो सिलेक्शन है कि कौन सी किताबें आपको पढ़नी चाहिए, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस ऊंचाई पर बैठे हुए हैं, यानी कि आपकी बैकग्राउंड क्या है, आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। इसके लिए मैं पूरी विनम्रता के साथ आप लोगों को सजेस्ट करना चाहूँगा, क्योंकि किताबों का चयन भी इम्पॉर्टेंट चयन है, इसलिए प्लीज़ थोड़ा सा वक्त निकालें, किताबों की दुकानों पर जाएं, जो जो किताबें आ रही हैं इसके बारे में, जो जो आई हुई हैं उनको थोड़ी देर तक पलटें उल्टें और फिर खुद डिसाइड करें कि इनमें से कौन सी किताब आपके लिए उपयोगी हो सकती है। एक बात मैं यहाँ ज़रूर आप लोगों से कहना चाहूँगा फ्रेंड्स कि जब भी किताबों की बात हो, मैगजीन्स की बात हो, नोट्स की बात हो, प्लीज़ मार्केट भरा पड़ा है ऐसी चीज़ों से। ज़्यादा किताबें पढ़ने, ज़्यादा नोट्स पढ़ने, ज़्यादा से ज़्यादा मैगजीन्स पढ़ने के मोह से खुद को बचाइए। इसीलिए मैंने पार्ट वन में इसके सिद्धांत की बात की है, ताकि आपके दिमाग से यह भ्रम हट जाए कि आप जितनी ज़्यादा से ज़्यादा किताबें पढ़ेंगे उतने ही ज़्यादा से ज़्यादा सफलता की संभावनाएं होंगी। अपने लिए एक सब्जेक्ट पर एक या दो मुख्य पुस्तकें चुन लें और इसके बाद उस पुस्तक को समझकर और फिर current affairs से जोड़ जोड़कर अपनी एनालिसिस पावर डेवलप करें, आपका काम हो जाएगा मित्रों। लेकिन फिर भी मैंने देखा है कि जब मैं किस स्टूडेंट से ये बात करता हूं तो उनको इस बात पर बहुत ज़्यादा संतोष नहीं होता है। वो जानना चाहते हैं कि नहीं सर, हमें कुछ तो किताबों के नाम बताइए। मुझे लगता है फ्रेंड्स, आप सबने ग्रेजुएशन किया हुआ है, किताबों के चयन की क्षमता तो आप में आ ही जानी चाहिए। लेकिन ठीक है कि जब हम civil service की किताबों के लिए बात करते हैं तो आपके मन में कुछ संदेह होते होंगे, तो मैं उस तरीके से केवल एक थोड़ी सी गाइडेंस के रूप में, थोड़ी सी जानकारी के लिए आपको कुछ किताबों की के बारे में बता रहा हूँ, थोड़ी सी जानकारी के लिए। लेकिन ये किताबें ऐसी हैं जो आप ले सकते हैं, जिन पर आप थोड़ा सा भरोसा कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि यही हैं और दूसरी किताबें बिल्कुल बेकार हैं, वो आपकी मदद नहीं करेंगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है मित्रों। इसमें से डेफिनेटली जो पॉलिटिकल साइंस पर जो किताब है, कॉन्स्टिट्यूशन पर दोस्तों, जो सच पूछिए तो वाकई में बहुत ही अच्छी किताब है और इस किताब को मैं सजेस्ट भी करना चाहूँगा। और ये जो किताब है दोस्तों, ये लक्ष्मीकांत जी की किताब है। ये बहुत अच्छी किताब है, बहुत अच्छे तरीके से लिखा, लिखी गई है और सबसे बड़ी बात है इसमें चीज़ें कवर उन्होंने बहुत की है और टू द पॉइंट कवर की है। और बल्कि मैंने तो यहाँ तक देखा है कि जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, स्पेशली प्री में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उन सबके उत्तर लगभग लगभग पॉलिटिकल साइंस की इस किताब में, सबके तो नहीं कहना चाहिए, जो current affairs से जुड़े हुए होते हैं उनके तो कैसे मिलेंगे, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चंस के जो आंसर हैं वो लक्ष्मीकांत जी की किताबों में मिल जाते हैं। और सबसे बात है, बड़ी बात है कि किताब लगातार अपडेट होती जा रही है। ये नहीं कि 10 साल पहले अगर लिख दी गई है तो फिर वही किताब चल रही है, उसको वो लगातार अपडेट करते रहते हैं। और वैसे भी ये किताब बहुत पॉपुलर भी है, यदि आप civil service की तैयारी करने वाले स्टूडेंट से पूछेंगे तो आपको बताएंगे वो कि ये किताब कितनी पॉपुलर है। पॉलिटिकल साइंस पर आप ये किताब पढ़ सकते हैं। दोस्तों दूसरा जो सब्जेक्ट है वो है जियोग्राफी पर। जियोग्राफी पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा, एनसीईआरटी की किताब मैंने आपको बताई ही है, वो तो आपको पढ़नी ही पढ़नी चाहिए। लेकिन एक राइटर है माजिद हुसैन जी, ये किताब भी काफ़ी पहले लिखी गई थी और ये किताब भी काफ़ी पॉपुलर है, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं है लेकिन फिर भी कुछ तो है ही। इसमें इन्होंने समझाया अच्छे से है। अब मैं ये नहीं कह सकता कि एनसीईआरटी पे किताब के से आपने अच्छे से तैयारी कर ली है तो ये किताब आपको बहुत मदद कर देगी, लेकिन मुझे लगता है कि ठीक है, एक सेकेंड बुक के रूप में कि कुछ और नई चीज़ें मिल जाती हैं, समझाने का अंदाज़ अलग अलग हो जाता है। क्योंकि मैंने देखा कि जो एनसीईआरटी की किताबें हैं, अगर हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो वो थोड़े से उसके साथ कठिनाई महसूस करते हैं, क्योंकि ओरिजिनल तो इंग्लिश में लिखी गई एनसीईआरटी की किताबें, हिंदी जो ट्रांसलेशन होता है उसमें उनको थोड़ी सी दिक्कत होती है, बहुत से शब्द ऐसे होते हैं, वाक्य ऐसे होते हैं जो समझ में नहीं आते। तो मुझे लगता है कि अगर वो इस एनसीईआरटी किताब के साथ ज्योग्राफी में माजिद हुसैन जी की किताब पढ़ लेंगे या और कोई भी दू, दूसरी किताब ले लीजिए तो उससे काफ़ी आपको मदद मिल जाएगी। तीसरी, तीसरा जो सब्जेक्ट है फ्रेंड्स वो हम इकोनॉमिक्स पर आते हैं कि इकोनॉमिक्स पर कौन सी किताबें होनी चाहिए। मैंने आपको बता चुका हूं कि एनसीईआरटी तो है ही, वो तो आप मान करके चलिए। इकोनॉमिक्स में हम एक किताब ले सकते हैं रमेश सिंह जी की। ये किताब ठीक ठाक है, अच्छी है, लेकिन आप देखेंगे कि आप एनसीईआरटी के बाद बहुत कम आपको दूसरी किताबों से मदद लेने की बात हो जाती है, लेकिन इसमें आपको काफ़ी कुछ अलग तरीके की जानकारियाँ मिल जाएंगी, समझाने का अंदाज़ थोड़ा सा ठीक है, भाषा सरल है। आप जब एनसीईआरटी में इकोनॉमिक्स की भाषा <laughs> देखेंगे तो थोड़ी सी कठिन है, ज़रा टेक्निकल सब्जेक्ट भी थोड़ा टेक्निकल है, तो रमेश सिंह जी ने उसको सिंप्लीफाई कर दिया है, तो ये किताब आपकी मदद कर सकती है। इसके बाद जो फोर जिस पिलर्स की हम बात करते हैं फ्रेंड्स, तो डेफिनेटली जो चौथी किताब, जो चौथा सब्जेक्ट है वो हिस्ट्री है। तो हिस्ट्री में एनसीईआरटी की किताब तो आपकी मदद करेंगी ही, और मैंने बताया है कि ये जो चारों के चारों जो पिलर्स हैं, इस पिलर्स में तो आपको ट्वेल्थ तक की किताबें पढ़नी है। तो यहाँ जब हम हिस्ट्री पर आते हैं तो हिस्ट्री में सबसे बड़ा जो रोल होता है वो फ्रीडम मूवमेंट का होता है। तो फ्रीडम मूवमेंट के लिए आपके एनसीईआरटी की किताबें हैं। एक किताब मैं आपको सब सजेस्ट करूंगा, और फिर से मैं पूरी विनम्रता के साथ सजेस्ट कर रहा हूं, और आप इसे बिल्कुल इस रूप में मत लीजिएगा कि मैं अपनी किताबें सजेस्ट कर रहा हूं। मित्रों, मैंने एक किताब लिखी है आज़ादी की कहानी। ये बहुत पतली किताब है, सौ पेज की ही किताब है, और जैसा कि शीर्षक से ही है स्पष्ट, ये आज़ादी की कहानी स्टोरी फॉर्म में लिखी गई है फ्रीडम मूवमेंट को। ये किताब कंप्लीट नहीं है, आपका इससे काम नहीं चलेगा, इस गलतफहमी में मत रहिएगा, और ये आपकी एनालिसिस पावर भी डेवलप नहीं करेगा। लेकिन ये किताब फ्रीडम मूवमेंट के बारे में आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट बिल्कुल बैठा देगा, बिल्कुल क्लियर कर देगा। आपके जो फंडा जिसको कहते हैं ना हम लोग बोलचाल की भाषा में, उस फंडा को बिल्कुल क्लियर कर देगा और आपको बहुत मज़ा आएगा। इस किताब आप देखेंगे कि बड़े इजी तरीके से लिखी गई है, बड़े प्यारे तरीके से लिखी गई है और आपको ऐसा लगेगा जैसे वाकई में आप कोई कहानी सुन रहे हैं। तो मैं सजेस्ट करूंगा दोस्तों कि ये फ्रीडम मूवमेंट पर आज़ादी की कहानी, ये मेरी लिखी हुई किताब है Dr. Vijay Agrawal की, आप ये पढ़ सकते हैं। और नो डाउट फिर विपिन चंद्रा जी की किताब अच्छी किताब मानी जाती है, ये हिस्टोरियन है, बहुत ही प्रसिद्ध हिस्टोरियन है, फ्रीडम मूवमेंट पर इनकी किताब है और इसके साथ ही साथ है आज़ादी के बाद के भारत पर भी इनकी किताब है। तो दोनों ही आपको पढ़नी है, स्वतंत्रता आंदोलन पर और फिर आज़ादी के बाद, दोनों ही, क्योंकि आज़ादी के बाद की किताब आपको मदद करेगी आपके मेंस में, ये आपके सिलेबस में है और इस पर क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो जो विपिन चंद्रा की किताब है वो आपको ये दोनों ही, अ, सब उस पर टाइटल्स पर आपको, अ, पढ़ने हैं। आ, दोस्तों फिर विज्ञान, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात होती है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अब ये आपके ऊपर है, जैसा कि मैं, मैंने बताया कि जो ह्यूमैनिटी के स्टूडेंट हैं वो थोड़े से इस पर दिक्कत महसूस कर सकते हैं, लेकिन वो अपने थोड़ा सा ईजी अपने को बनाना चाह रहे हैं तो एन सी ई आर टी की किताबों के साथ साथ एक जिस किताब को जनरली लोग पसंद क-, कर रहे हैं फ़िलहाल, वो सिलवंत सिंह जी की लिखी हुई किताब है, इसको आप, अ, पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि मेंस में जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो current affairs से रिलेटेड होते हैं, current affairs से। जैसे मान लीजिए अभी स्पेक्ट्रम की बात चल रही, उस पर आ जाएगा, ग्रेविटेशनल वेव्स अभी, उम, की बात चली तो ग्रेविटेशन वेव्स पर आ जाएगा, हेल्थ सेक्टर में कोई इन्वेंशन हुए हैं, कंप्यूटर में कोई इन्वेंशन हुए हैं तो उस पर आ जाएगा। तो वो current affairs से वो ज़्यादा कवर होते हैं जहाँ तक मेंस का सवाल है। प्री का सवाल है, मैं बता चुका हूँ कि क्वेश्चंस थोड़े से कठिन किस्म के होते हैं, ह्यूमैनिटी के स्टूडेंट्स को उनको संभालना थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसलिए यदि वो चाहें तो उसके साथ वो थोड़ी सी लिबर्टी ले सकते हैं। मुझे नहीं लगता है कि उसका सफलता पर उनका जरा सा भी कोई एडवर्स इम्पैक्ट होगा। तो मित्रों, ये मैंने आपको जो किताबें हैं उनके बारे में थोड़ी सी जानकारी दी है और मैं एक बार दो फिर से दोहराना चाहूँगा कि प्लीज़ किताबों के चयन के बारे में आप दूसरों से सजेशन लीजिए, जैसा कि मैंने भी अब आपको सजेस्ट ही किया है, लेकिन आप इसे बिल्कुल ब्रह्मवाक्य मत मानिए। आपकी अपनी पृष्ठभूमि किताबों के बारे में बहुत ज़्यादा काम करती है, तो आप अपनी पृष्ठभूमि के हिसाब से भी चयन कीजिए और उसके लिए कुछ वक्त आप अपने किसी भी बुक शॉप में जा कर के गुजारिए, क्या फ़र्क पड़ता है। रोज़ चले जाइए, आधा आधा घंटा, पंद्रह पंद्रह मिनट वहाँ जाइए, किताबों को पलटिए और फिर उसमें, अ, आप डिसाइड कीजिए। आ, मित्रों, अब मैं आता हूँ थोड़ी सी अन्य बातों पर जिसको मैं अन्य सामग्री नाम देना चाहूँगा, अदर मटेरियल्स की। इन सब के साथ साथ आपको और कौन-कौन सी चीज़ों पर ध्यान, अ, देना चाहिए अदर मटेरियल्स में, राइट। ये सामान्य तौर पर मैं आपसे कह रहा हूँ।
जैसे एक इकोनॉमिक सर्वे आता है, आप देखेंगे कि बजट के ठीक एक दिन पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का की ministry of finance economic survey देती है। उसमें देश भर में साल भर में क्या-क्या हुआ है, वो उसका पूरा विवरण होता है। आपको हर साल ये इकोनॉमिक सर्वे पढ़ना चाहिए, हर साल, ये हर साल रिप्लेस होता है, हर साल आता है ना, एनुअल आता है ये इकोनॉमिक सर्वे आपको पढ़ना चाहिए। आप देखेंगे कि संसद के संयुक्त अधिवेशन में बजट सत्र शुरू होने से पहले संसद का संयुक्त अधिवेशन होता है, जिसमें राष्ट्रपति दोनों सदनों को संबोधित करते हैं और उसमें वो सरकार का लेखा जोखा पेश करते हैं कि उनकी सरकार ने पीछे पीछे क्या किया है और आगे क्या करने जा रही है। तो आपको एक तरीके से सरकार का की मानसिकता का पता लग जाता है कि वो क्या प्रोग्राम लेकर के आ रही है, किन चीज़ों को इम्पोर्टेंस देने जा रही है। उसमें आपको कुछ इंपॉर्टेंट डेटा भी मिल जाते हैं और वो लेटेस्ट डेटा होते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि चूँकि वो संसद में प्रस्तुत किया जा रहा है तो आप उस डेटा पर संदेह भी मत कीजिए, वो ऑथेंटिक डेटा है। तो संयुक्त अधिवेशन में, संसद के संयुक्त अधिवेशन में राष्ट्रपति का भाषण होता है, आपको वो पढ़ लेना चाहिए। ठीक इसी तरह से दोस्तों, प्रधानमंत्री जी के कभी-कभी जो बहुत महत्वपूर्ण उद्बोधन होते हैं, मुझे लगता है कि वो बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जैसे एक वो स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्र को संबोधित करते हैं, उससे एक सरकार का व्यू पता लगता है चीज़ों पर, वो हमें सुन लेना चाहिए, पढ़ने की तो ज़रूरत नहीं है, सुन लेना चाहिए। ठीक इसी तरह से आप देखेंगे कि जैसे प्रधानमंत्री जी ने एक पंचायत अधिवेशन में भाषण दिया, तो वो एक बहुत अच्छा एक तरह से उनका उद्बोधन है, जिसमें उन्होंने बताया कि पंचायतों को कौन-कौन से काम अपने हाथ में लेने चाहिए। तो उसे आप आदर्श पंचायत का रूप कह सकते हैं, जिसे आप आदर्श ग्राम से जोड़ भी सकते हैं। ये तो फिर आपकी अपनी क्षमता के ऊपर होगी कि निर्भर करेगा कि आप सुनी हुई चीज़ों को, पढ़ी हुई चीज़ों का किस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मन की बातें अगर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज़ पर हैं तो वो आप सुन सकते हैं। और वैसे भी मुझे लगता है कि सुन लीजिए, क्या है आपको पता तो लगेगा, क्योंकि आफ्टर ऑल जो प्राइम मिनिस्टर है हमारे देश के सर्वे सर्वा हैं, सरकार के सर्वे सर्वा हैं, वो जो कहते हैं उन वो मायने रखता है। तो आप प्रधानमंत्री के आप उद्बोधन सुन सकते हैं। ठीक इसी तरह से जो बहुत ही कह लीजिए कि जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ होती हैं अपने अपने फील्ड के, उन उनके आप अगर उद्बोधन कहीं सुन सकते हैं तो वो आप जानने सुनने की कोशिश कीजिए। लेक्चर्स कहीं आपको पढ़ने को मिल जाते हैं, आजकल यूट्यूब पर भी अवेलेबल हैं, तो उन्हें आप सुन लीजिए। जैसे इसी में से हम कहें, मान लीजिए कि रघुराम राजन हैं, गवर्नर हैं हमारे रिजर्व बैंक के, तो डेफिनेटली वो देश की अर्थव्यवस्था पर बोलेंगे तो वो मायने रखेगा। और इकोनॉमिस्ट भी हैं, बहुत मायने हुए माने हुए इकोनॉमिस्ट हैं। जैसे मान लीजिए नारायण मूर्ति जी हैं, नारायण मूर्ति जी अगर कोई बात कह रही हैं तो कह रहे हैं तो वो एक मायने रखेगा, उसका अपना एक वजन होगा। तो इस तरह से जो अपने अपने क्षेत्रों के जो विशेषज्ञ हैं, जो अनुभव प्राप्त लोग हैं, वो जब कुछ भी कहते हैं तो उसका अर्थ होता है। कभी-कभी उनसे आपको बहुत अच्छे आइडियाज़ जानने को मिल जाते हैं, नए आइडियाज़ जो हम लोग जिसके बारे में सोच भी नहीं सकते, क्योंकि जब नए आइडियाज़ आप सुनेंगे तभी आपकी अपनी कल्पना शक्ति आगे बढ़ेगी, तभी आप में अपनी एनालिसिस पावर डेवलप होगी। तो ये जो इम्पॉर्टेंट जो लोग होते हैं, इनके भाषण अगर आपको कहीं सुनने को मिले, कहीं डिस्कशंस सुनने को मिले, जैसे कि आप चैनल्स पर देखेंगे तो हर चैनल्स के जो न्यूज़ चैनल्स होते हैं उन पर इंपॉर्टेंट इश्यूज़ पर डिस्कशंस आते हैं। तो सारे डिस्कशंस आपको सुनने की सलाह मैं नहीं दूंगा, लेकिन कोई आपको लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट इशू है और डिस्कशंस का जो पैनल्स है, जो लोग बुलाए गए हैं वो वाकई में एकेडमिक फील्ड के हैं और अच्छे लोग हैं, तो आपको थोड़ा सा वक्त इस तरह के डिस्कशंस के लिए भी देना चाहिए। अगर कहीं कोई भाषण हो रहा है, इस तरह के प्रोग्राम्स हो रहे हैं, तो उसमें भी कभी-कभी आप चले जाइए, तो उससे भी आपको एक न्यू व्यूज़, नए तरह के व्यूज़ मिलते हैं। वो civil service के मेंस में आपकी बहुत मदद करते हैं और आपकी पर्सनालिटी को भी इम्प्रूव करते हैं। तो मित्रों, यहाँ मैं एक बार फिर से आपको मैं दोहरा देता हूँ, डेफिनेटली इकोनॉमिक सर्वे बहुत इंपॉर्टेंट होता है। राष्ट्रपति जी का संसद के संयुक्त अधिवेशन में दिया गया भाषण इंपॉर्टेंट होता है। बल्कि ये तो ऐसी चीज़ें हैं जो रेफरेंस के रूप में आपको रख लेनी चाहिए और साल भर के बाद उसको रिप्लेस कर देना चाहिए। प्रधानमंत्री के उद्बोधन, मैंने बताया कि खासकर जो बहुत इंपॉर्टेंट जो लेक्चर्स होते हैं, जो उद्बोधन एड्रेस होते हैं, वो सुनने चाहिए। और अगर आपको कभी बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्तित्वों के उद्बोधन सुनने को मिल जाते हैं तो आपको उसका भी इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों, सामग्री के रूप में मैंने ये आपको बहुत डिटेल में बताने की कोशिश की है और उसमें से आपको मैंने ये भी बताया है कि वो क्यों इम्पॉर्टेंट हैं, उनमें से क्या-क्या चीज़ें आपके पढ़ने की चीज़ें हैं, वो आपके सामने मैंने विस्तार के साथ रखा है। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि यही सब कुछ है, इसके सिवाय और कुछ भी नहीं है मित्रों। इसमें आप अपने सुविधा के अनुसार, अपनी ज़रूरत के अनुसार, या सच पूछे तो दूसरों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार आप इसमें परिवर्तन कर सकते हैं और फिर आप उन सब सामग्री को लेकर के अपनी तैयारी को एक सुव्यवस्थित तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। एक बार मैं फिर से आप लोगों से कहना चाहूँगा मित्रों कि ज़्यादा से ज़्यादा किताबें पढ़ने, ज़्यादा से ज़्यादा मैगजीन उलटने, ज़्यादा से ज़्यादा रटने, इस धारणा को अब कम से कम अब आप अपने दिमाग से हटा दीजिए। हालांकि वह युग 1979 में कोठारी आयोग के रिपोर्ट के साथ, के स्वीकृति के साथ ही वो ख़त्म हो गया है, लेकिन धीरे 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 सच पूछिए तो ये रटने की और किताबों की और नोट्स की वैल्यू लगातार कम ही होती चली जा रही है और जो स्टूडेंट की जो इंडिविजुअल कैपेसिटी है उसकी डिमांड इस सक्सेस के लिए लगातार बढ़ती जा रही है। तो मित्रों, ये मैंने आपको मटेरियल्स के बारे में बताया है कि आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए। अब इसका पार्ट थ्री होगा और उस पार्ट थ्री में मैं आपको ये बताऊंगा कि अब ये जो आपने सामग्री इकट्ठी की है इसको आप पढ़ेंगे कैसे, उसका एंगल क्या होना चाहिए, तरीका क्या होना चाहिए, डायरेक्शन क्या होना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि हर कोई एक ही चीज़ को एक ही तरीके से पढ़ता है। अपनी अपनी ज़रूरत के हिसाब से हमें चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं और उसकी भी जानकारी हमें होनी चाहिए। तो इस बात की चर्चा कि कैसे पढ़ा जाए, हम इसी के कि ias की तैयारी कैसे करेंगे उसके थर्ड एंड लास्ट पार्ट में करेंगे। तो दोस्तों, अब मैं इजाज़त चाहूँगा, थर्ड पार्ट के साथ मैं आपसे फिर मुलाकात करूँगा। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। नमस्कार।